कॉल्गेट सब्ड सुनते ही क्या खयाल आता है जी हाँ तुटपेस्ट का तुटपेस्ट चाहे कोई भी ब्रेंड का क्यूं ना हो कॉल्गेट कहने से सभी समझ जाते हैं क्यूंकि इतना पॉपुलर है ये ब्रेंड लेकिन क्या आपने कभी सोचा है कि ये ब्रेंड कितना तो आज जानिये कोलगेत का इतिहास और सफ़दता की कहानी दोस्तों आप देख रहे हैं हिंडी यूट्यूब चैनल सक्सेस स्टोरीज इन हिंदी और मैं हूँ आपका होस्त और दोस्त भरगब आज का कहानी सुरू होता है 217 सल पहले जब सन 1783 में एंगलेंड में उलियम कलगेत का जनम हुआ उनके पिता जी का एक फर्म था जब उलियम 15 सल के थे तब उनका परिवार आमेरिका आगे और फिर से फर्म का काम सुरू किया और उनके पिता ने एक दुसरे आदमी के साथ पार्टनर्शिप्ट में साबुन और मंबत्ती बनाने का बिजनेस शुरू किया तब उलियम भी उनका हेल्प किया कटे थे लेकिन ये बिजनेस दो साल ही थी का और फेल हो गया उसके बाद उलियम कलगेत जब 16 बर्स का था तो वो New York सहर में रोजगर खोजने के लिए धर से निकल आए New York में उलियम कलगेत को एक साबुन बनाने का फेक्टोरी में नो सिखिये का काम मिला जहां उन्होंने दो सालों में बिजनेस के बारे में कई बात सिखे और बहाँ से निकलने के बाद सन 1806 में New York City में ही William Colgate & Company नाम से साबुन बनाने का अपना फेक्टोरी खोला। इसके सफलता के बाद उन्होंने 1820 में जार्सी सिटी में एक दूसरा स्टर्स फेक्टोरी खोला। और जल्दी ही New York सहर में सबसे समरिध्य व्यक्ति में से एक बन गया। लेकिन सन 1933 को उन्हें हार्ट एटेक आया और उनका बिजनेस लोस में चलने लगा। बाद में ठीक हुने पर फिर से बिजनेस को संभाला और नए उचाई पर लेके गए। विलियम कोलगेट एक बहुत बड़ा दानी भी था क्योंकि वो मानते थे कि सबकुछ भगवान का दिया हुआ है और अपने इंकम में से 50% तक दान में देके भगवान को सन्मान देते थे। उनके बड़े दान के चलते उनके नाम का एक इनिवर्सिटी भी है जो है कोलगेट इनिवर्सिटी। इतने पुन्यों के काम करने के बाद और मन चाहा सफलता पाने के बाद अखिर सन 1857 को बोचल बसे और उनके बाद उनके तिन बेटे रोबर्ट कोलगेट, जैम्स कोलगे जो कि सीसे की जार में आता था, बाद में सन 1896 में उन्होंने पहली बार टुटपेस्ट ट्यूब में बनाना शुरू किया, जो कि आज 123 सालों बाद भी वैसे ही हम और आप खरिद रहे हैं, लेकिन कोलगेट अब पामोलिव कमपनी के साथ जूर गया है अगर आपको आज का एपिसोड अच्छा लगा तो सब्सक्राइब कीजिए और बेल को भी ओन कर ले ताकि आगे आने वाले और भी कमपनी का सक्सेस हिस्टोरीज और उनके फाउंडर के संगर्सों के बारे में जान पाए जल्द ही मिलेंगे एक और डुसरा कहानी के साथ तब तक के लिए नमस्कार